संस्कृत में दुख को वेदना कहते हैं और ज्ञान की क्षमता को भी संवेदना, ज्ञान के संग्रह को वेद कहते हैं। ये दोनों शब्द एक ही धातु से बने। सामान्यतः हमें दुख का ही ज्ञान होता है, आनंद से हम अपरिचित हैं। एक उदाहरण से समझें, एक व्यक्ति बिल्कुल कोमा में है, बेहोश, स्ट्रेचर पे से उसको ले जाया गया, एक नदी के किनारे से खूबसूरत बगीचे में से गुजारा गया, फिर उसको वापस हॉस्पिटल के बेड में ले आए, आईसीयू में, जहां उसकी फिर आंख खुली, बेहोशी टूटी। उससे अगर हम पूछें कि क्या ज्ञान हुआ, क्या पता चला, कहाँ गए थे, वह कुछ भी ना बता सकेगा। शायद बगीचे से गुजरते हुए फूलों की कुछ खुशबू उसके वस्त्रों में लग गई हो, हल्का सा कुछ एहसास होगा कि शायद फूलों की फुलवारी से गुजरा हूं, लेकिन स्पष्ट रूप से कुछ भी पता नहीं। अब एक दूसरे व्यक्ति की कल्पना करें जो नशे में है, स्वयं चलते हुए गुजरा है, स्ट्रेचर पर नहीं ले जाया गया, बगीचे से गुजरते हुए माली ने पौधे लगाने के लिए कोई गड्ढा खोदा था, उसमें उसका पैर पड़ गया, मोच आ गई, कहीं फूलों की झाड़ी से टकरा गया, कांटे चुभ गए और नदी के तट पर उसका पैर फिसल गया और मरते मरते बचा। ये आके जो वर्णन करेगा, उससे पूछेंगे कहाँ गए थे, वो कहेगा बहुत ही खतरनाक जगह है, भगवान ना करे कोई वहां से जाए, वहां प्राण लेवा नदी है, कांटों वाले पौधे हैं और न जाने किस दुष्ट ने गड्ढे खोद रखे हैं। दो तीन बार में गिरा, पैर में मोच आ गई, फ्रैक्चर होते होते बचा। कोमा वाले की तुलना में इसको ज्यादा होश था, इसको दुख दर्द का ही पता चला बस। अब एक सामान्य व्यक्ति के लिए जो नशे में नहीं है, वह वहां से गुजरता है, उसे कांटों का भी पता चलता है, थोड़ा फूलों का भी पता चलता है, थोड़ी नदी की कलकल ध्वनि भी सुनाई देती है। यद्यपि वो अपने विचारों में खोया है, कोई बहुत गहरी सुख की संवेदना उसको नहीं होती, और अगर वो वहां से कई बार गुजर चुका है तब तो उसको कुछ भी पता नहीं चलता। फुलवारी भी है, इसका भी एहसास नहीं होता।
पंछी बोल रहे हैं, तितलियाँ उड़ रही हैं, उसको कुछ खास पता नहीं चलता, वो इनका आदि हो चुका है, उसकी संवेदना सुख के प्रति खत्म हो चुकी है। याद रखना, फूल हमें चुभते नहीं हैं और कांटे हमें चुभते हैं। कांटे के निशान छूट जाते हैं, घाव रह जाते हैं, फूलों के निशान नहीं छूटते, फूलों से घाव भी नहीं बनते। तो सुख हमारे लिए बहुत क्षणभंगुर है, आया और गया। दुख लंबे समय तक अपनी छाप छोड़ के जाता है। आप अच्छी सड़क पे चल रहे थे तो उसकी कोई स्मृति नहीं बनेगी, लेकिन गड्ढे वाली सड़क थी और चोट खा गए और गिर गए तो फिर उसकी स्मृति काफी समय तक रहेगी। तो सामान्य मनुष्य की अवस्था ऐसी है, वह अपने विचारों में, भावनाओं में, स्मृतियों में, कल्पनाओं में खोया हुआ उस जगह से निकलता है। हल्की सी सुख की झलक उसको मिलती है, कोई खास नहीं। जो वो स्मरण करेगा जब भी अपने जीवन की कहाँ कहाँ से गुजरा, तो हमेशा दुखद घटनाओं की ही उसको याद आएगी। लोग पिकनिक जाते हैं, कहीं पर्यटन के लिए जाते हैं, चार साल बाद उनसे पूछो क्या हुआ था, अब उसमें से कोई चुनिंदा दुखद घटना वो बताएँगे, वो याद रह गई, बाकी सब भूल भाल गए, क्योंकि वो जो दुखद घटना थी उसका इम्पैक्ट काफी लंबे समय तक रहा। अब इस सामान्य व्यक्ति की बजाय हम एक दूसरे व्यक्ति की कल्पना करें, एक कवि है, चित्रकार है, ज़्यादा संवेदनशील, ज़्यादा सजग व्यक्ति है, वह भी उस नदी किनारे के बगीचे से गुजरा। उसकी संवेदनशीलता अन्य चीजों के प्रति है। वो चित्रकार है, उसे रंग दिखाई देते हैं खूब गहराई से, खूब विस्तार से। उसे तितली या फूलों की पंखुड़ी जैसी नजर आती है, वैसी हम सामान्य जनों को नजर नहीं आती। हमारे लिए सब पेड़ हरे हैं, हरा सिर्फ एक रंग है। चित्रकार के लिए हरे में कई शेड्स हैं, कई प्रकार के हरे हैं। गीतकार वहाँ से गुजरा, उसके लिए दृश्य कुछ और ही है। वह जिस नजर से देख रहा है वैसी नजर, वैसी दृष्टि हम सबके पास नहीं है। उसके भीतर कोई सुंदर काव्य का जन्म हो जाता है इस दृश्य को देखकर। उसे अधिक सुख की प्रतीति होती है सामान्य व्यक्ति से बहुत ज्यादा।
उसकी जागरूकता सामान्य लोगों से ज्यादा है। अब हम एक संत की, एक ऋषि की, एक बुद्ध पुरुष की तुलना करें जो वहां से गुजरे, उन्होंने कैसा देखा होगा, क्या जाना होगा, कैसा सुना होगा, यहां पर हम अनुमान लगा सकते, क्योंकि चार लोगों की कल्पना हम कर चुके हैं, एक बेहोश की, कोमा वाले की, एक नशेलची की, एक सामान्य व्यक्ति की और एक सृजनशील कलाकार की। अब इसी ग्राफ को हम थोड़ा और आगे बढ़ाएं, जिसके भीतर शून्य है, सन्नाटा है, जो पूरी तरह सजग है, अपना कोई प्रोजेक्शन वह नहीं कर रहा है, जो है जैसा है उसे वैसा ही ग्रहण कर रहा है, पूरे स्वीकार भाव में, पूरी संवेदनशीलता में। यह जगत को कैसा जानेगा, इससे पूछेंगे, यह कहेगा संसार ही निर्वाण है, यह लोक ही मोक्ष है, परमात्मा है। इन लोगों की संवेदनशीलता का तल अलग-अलग था, जिन पांच लोगों का हमने उदाहरण लिया। तो सामान्यतः जब हम कहते हैं वेद यानी ज्ञान और वेद यानी वेदना, दुख, सामान्य जनों पर यही परिभाषा लागू होती है, उन्हें दुख का ही आभास होता है बस, और इसलिए वे बेहोश होने के उपाय खोजते हैं। सारी दुनिया में सदा सदा से मादक द्रव्यों का, शराब का प्रचलन रहा है, सदा सदा से नए नए आविष्कार होते चले जाते हैं। क्यों बेहोशी की जरूरत है? क्योंकि होश में हमें दुख की प्रतीति होती है, अगर हम बेहोश हो जाएं तो दुख की प्रतीति समाप्त हो जाएगी। अधिकांश लोगों के जीवन में सबसे बड़ा सुख है रात को वो चैन से सो गए थे, यानी बेहोश हो गए थे, ये उनके जीवन का सुख है। यानी दुख के विस्मरण को, बेहोशी को हम सुख कह रहे हैं। कोई पॉजिटिव आनंद तो जीवन में है नहीं। जितनी चेतना है वह भी धूमिल पड़ जाए, वह भी मिट जाए, खो जाए, यही एकमात्र सुख है। मैंने सुना है मुल्ला नसरुद्दीन बाजार से गुजर रहा था, ऐसे चल रहा था जैसे लंगड़ा रहा हो, कोई भारी तकलीफ हो पैर में। किसी ने पूछा कि क्या हुआ?
बहुत पर कष्ट में लग रहे हैं। नसरुद्दीन कहा, हाँ कष्ट में तो हूँ। क्या हुआ क्या पैर में? उसने कहा कुछ नहीं, जूते बहुत टाइट हैं। तो उस आदमी ने देखा चमक रहे हैं जूते, बिल्कुल नए लग रहे हैं। उसने लगता है भी अभी खरीदे हैं। नसरुद्दीन कहा, हाँ तीन दिन पहले खरीदे हैं, तीन दिन से यही पहन रहा हूं। पूछा ये तो बहुत टाइट लग रहे हैं आपके पैर के नाप से, बहुत छोटे हैं, ये आपने क्यों लिए, बदल लीजिए, दूसरे अपने नाप के लीजिए। नसरुद्दीन का नहीं, जानबूझ के लिए, क्योंकि मेरे जीवन में इतने दुख हैं। दो बीवियां हैं, दोनों झगड़ालू हैं। दो से शादी इसलिए की थी कि एक मारेगी तो दूसरे बचा लेगी। अब हालत ये कि एक पकड़ लेती, भागने नहीं देती, और दूसरी पिटाई करती है। दोनों बीवियों से बारह बच्चे हैं, घर में पूरा बाजार मचा रहता है, भाग दौड़ यहां से वहां, मार पीट, खींचातानी, हल्ला गुल्ला, सामान फेंकौल, आधा सामान घर में लाते से तुरंत टूट जाता है। पड़ोसी का तो कहना ही क्या, बिल्कुल दुश्मन छांट छांट के मेरे बगल में आके बसे हैं। ऑफिस की हालत मेरी खराब है, आप सब जानते ही होंगे, भयंकर राजनीति वहां चल रही है, बड़ी खींचातानी, वो सिर दर्द। फिर मेरे ससुराल वाले, दोनों ससुराल वाले कोई हफ्ते भर से आके जमे हुए हैं, वो अलग मुसीबत खड़ी कर रहे हैं। मुसीबत ही मुसीबत है। बच्चों की फीस जमा करनी है, पैसे हैं नहीं। माँ मेरी बीमार पड़ी है, अस्पताल में भर्ती है, डॉक्टर कह रहे हैं कैंसर हो गया है, इलाज के पैसे मेरे पास है नहीं। तो उस आदमी ने कहा कि भी मैंने जो सवाल पूछा था कि जूते इतने टाइट क्यों पहने, उसका तो जवाब दिया नहीं। नसरुद्दीन पहले सुनो तो पूरी घटना। दिन भर इन जूतों में मैं कष्ट भोगता हूं, शाम के जाके जब घर में जूते उतारता हूं तो ऐसी राहत मिलती है, वही मेरी जिंदगी का एकमात्र सुख है, और तो कोई सुख है नहीं। हम जिसको सुख कहते हैं, गौर से देखना, वो नसरुद्दीन की इस बुद्धिमत्तापूर्ण व्यवहार से भिन्न नहीं है। कोई कष्ट जिसको हम थोड़ी देर के लिए भूल जाएं, थोड़ी देर के लिए जूता उतर जाए तो बड़ी राहत मिलती है। लोग पिकनिक पे जाते हैं, घूमने जाते हैं बाहर, इतने परेशान और थके मांदे वहां से लौटते हैं, घर आके बड़ी राहत मिलती है। ये पंद्रह बीस दिन बाद फिर जाएंगे कहीं, फिर कष्ट भोगेंगे।
हम जानबूझ के कष्टों को आमंत्रण देते हैं कि जब वो खत्म हो पीरियाडिकल कष्ट, तो फिर एक राहत की सांस लें कि वाह मजा आ गया। मजा वजा कुछ नहीं है, दुख का होना और दुख का कम हो जाना, बस इतना ही है। खत्म भी नहीं हो रहा, कम हो जा रहा है बस। वो कम हो जाने को ही हम सुख समझ रहे हैं और हम पूरा उपाय करते हैं कि दुख का विस्मरण हो जाए, हम उसको भूल जाएं, अर्थात हम बेहोश हो जाएं, हमारे भीतर वो जो ज्ञान की शक्ति है वो ना बचे तो कोई वेदना नहीं होगी। जैसे डॉक्टर एनेस्थीसिया देते हैं सर्जरी करने के पहले, अब कुछ पता नहीं चलेगा। तो हम भांति भांति के उपाय करते रहते हैं। और यह मत समझना कि केवल बोतल में बंद जो नशा आता है केवल वही मादक द्रव्य है, और भी नशे हैं। किसी को धन की मद है, किसी को पद की मद है, किसी को प्रेम की मद है, अलग-अलग प्रकार के नशे हैं। जो आदमी राजनीति में व्यस्त है वो देखो कैसे नशे में है, एक प्रकार की शराब उसने पी रखी है। जो आदमी धन के पीछे दीवाना है और अमीर और अमीर होता जा रहा होता जा रहा है, करीब करीब विक्षिप्त अवस्था में है, एक नशे में है, उसे और कुछ भी नहीं सूझता, बिल्कुल अंधा हो गया है। तो प्रेम में ही अंधे नहीं होते लोग, पैसे में भी अंधे हो जाते हैं, राजनीति में अंधे हो जाते हैं, कई प्रकार के बेहोशी हम जानबूझ के ओढ़ लेते हैं, क्योंकि उस बेहोशी में फिर हमें दुख का पता नहीं चलता। दुख मिट नहीं जाता, दुख तो वहीं के वहीं रहता है जहां था, लेकिन हम इतने व्यस्त हैं, ओवर ऑक्यूपाइड। कुछ लोगों को मैं देखता हूं रिटायरमेंट भी हो गया, उन्होंने तुरंत कुछ नए उपद्रव खड़े कर लिए, वो बिजी रहेंगे पूरे समय बिजी। क्यों? क्योंकि फुर्सत मिलेगी तो फिर पता चलेगा कि बहुत दुख है, उसका क्या करो, इससे तो अच्छा बिजी रहो। मैं जहां नौकरी करता था वहां मुझे एक बार पता चला, किसी कार्य से मैं हॉस्पिटल से मेन ऑफिस में गया था रात में। वहां अक्सर ये फैशन था कि रात को 8-9 बजे ऑफिसर्स लोग घर वापस लौटते थे, जबकि 5 बजे बंद हो जाती थी फैक्ट्री। हमेशा बताते थे कि बहुत व्यस्तता है, बहुत काम है, अभी नहीं आ सकते, देर से घर आएंगे। उस दिन मुझे पता चला कि सब गपशप कर रहे हैं, कोई ताश खेल रहा है, कोई चाय नाश्ता कर रहे हैं, कोई समोसे खा रहे हैं, काम वाम तो कुछ नहीं हो रहा था। मैं बहुत हैरान हुआ कि आप लोग अपने परिवार में बता कर रखते हैं कि बहुत काम है। उन्होंने बताया डॉक्टर साहब आपको क्या बताएं, घर में जाने का मतलब सिर दर्द, जितनी देर यहां बीत जाए, है ना। कोई सुबह वाला अखबार पढ़ रहे हैं दोबारा जो पूरा पढ़ चुके थे।
घर जाने से बच रहे हैं, घर जाके जल्दी से खाना खाएँ और सो जाएँ। पत्नी को भी सहानुभूति रहेगी कि बेचारे कितना काम कर रहे हैं, इतने थके मांदे आए हैं, जल्दी से सो जाएँ, सुबह उठ के फिर भागें। अधिकांश लोग जो ओवर टाइम करते हैं वो एक्चुअल ओवर टाइम नहीं रहता, अपने परिवार वालों से दूर कैसे रहें, बिजी रहें। दुख को बुलाने के उपाय हम करते हैं क्योंकि हमको यह पक्का पता है कि जितना हमारा होश बढ़ेगा उतने ही और ज्यादा दुख की प्रतीति होगी। तो किसी प्रकार की बेहोशी, किसी प्रकार की मूर्छा हमें घेर ले। व्यस्तता भी एक मूर्छा है, हमेशा व्यस्त, हमेशा व्यस्त। सावधान। जिस व्यक्ति को वास्तव में दुख मुक्ति पाना है उसको बेहोशी का मार्ग नहीं अपनाना है, होश का मार्ग अपनाना है। हम और ज्यादा होशपूर्ण बने। निश्चित रूप से जब हमारा होश बढ़ेगा, सबसे पहले हमारी मुलाकात होगी अपने भीतर के अंतर जगत से, उस मनोजगत से जिसको देखने से हम घबराते हैं, उसको फेस करना पड़ेगा। कई लोग कहते हैं कि जब हम ध्यान नहीं करते थे तब ज्यादा शांति थी, जब से ध्यान शुरू किया और ज्यादा अशांत हो गए। नहीं, और ज्यादा अशांत नहीं हो गए, अशांत तो आप पहले भी थे, पहले आपको पता ही नहीं था, भीतर देखने की फुर्सत नहीं थी। अब देखा तब पता चला कि भीतर कैसे सांप बिच्छू रेंग रहे हैं, मकड़ी के जाले लगे हैं, चूहे कूद फांद कर रहे हैं, भारी उपद्रव है। इससे गुजरना ही होगा। हाँ, और होश की मात्रा बढ़े, और होश की मात्रा बढ़े, तब हम इसके पार निकल जाएँगे, मन के पार, भीतर के आत्मा में स्थित हो जाएँगे। वहाँ है दुख निरोध, वहाँ है आनंद। इस बात को खूब अच्छे से समझ लेना, दुनिया का बड़ा वर्ग जितनी चेतना मिली है उसको भी नष्ट करने पर तुला हुआ है भांति भांति के उपायों के द्वारा, ताकि दुख भूल जाए, वो उसी को सुख समझता है। लेकिन वास्तव में तो दुख नहीं मिटता। आप कितनी शराब पी लो, आखिर फिर होश में आओगे ही आओगे। बेहतर है कि जो है हम उसका सामना करने को तैयार हो जाएँ। हाँ, इस ढंग से सामना करें कि उसमें उलझाव ना हो। दृष्टा भाव से ऐसे देखें अपने भीतर के मनोजगत को जैसे किसी और का निरीक्षण कर रहे हैं, ताकि एक दूरी बनी रहे। अगर आप उसमें उलझ गए फिर तो आप वहाँ से भागेंगे, क्योंकि वो दृश्य डरावने हैं।
आपकी जो अच्छी छवि आपने मन ही मन निर्मित कर ली है कि मैं बहुत अच्छा आदमी हूँ, भीतर जाने पर पता चलेगा सब बकवास है, मैं दूसरों को धोखा दे रहा था। भीतर में एक पागल आदमी हूँ, एक ऐसा आदमी हूँ जिससे मैं स्वयं भी प्रेम करना और मैत्री करना नहीं चाहूँगा, जिसके साथ मैं भी जीना नहीं चाहूँगा। दूसरों की तो छोड़ो, दूसरों पर दया आएगी कि जो मेरे साथ जी रहे हैं बेचारे, ये क्या-क्या भुगतते होंगे। लेकिन इस कटु स्थिति का सामना हम साक्षी बनकर, दृष्टा बनकर कर सकते हैं और तब हमारी होश की मात्रा बढ़ने लगती है। इसको स्वीकार करो, दिस इज द फैक्ट, ऐसा है। दूर से देखो जैसे किसी और को देख रहे हो, तब और चेतना की मात्रा बढ़ती है और तब हम उस अवस्था में पहुँच जाते हैं जहाँ हम इस मन के पार निकल जाते हैं और चैतन्य में रमण करते हैं। अहंकार से हटकर ओंकार में प्रतिष्ठित हो जाते हैं, उस महासंगीत में लौलीन हो जाते हैं जहाँ सच्चित आनंद है। इसलिए दुनिया के सभी धर्मों ने शराब का विरोध किया है। इसलिए नहीं कि लिवर खराब हो जाएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दो चार साल पहले मरे बाद में मरे, लिवर फेलुअर से मरे कि हार्ट फेलुअर से कि किडनी फेलुअर से, कुछ ना कुछ तो फेलुअर हो गई होगा। कुछ नहीं तो दुर्घटना होगी, एक्सीडेंट होगा, बम विस्फोट होगा, कोरोना होगा, बहुत चीजें हैं। तो इसकी चिंता नहीं है कि लिवर खराब हो जाएगा। नसरुद्दीन मरते समय प्रार्थना कर रहा था कि या अल्लाह, अगले जन्म में अगर होता हो हिंदुओं के अनुसार तो बत्तीस दांत देने की जरूरत नहीं है, चार दांत पर्याप्त हैं, दो नीचे दो ऊपर। इसकी रिप्लेसमेंट में तू मुझे बत्तीस लिवर दे देना, ज्यादा दांत का क्या करना है। शराब पी पी के लिवर खराब करके नसरुद्दीन मर रहा था। कह रहा कि बत्तीस लिवर हो, एक खराब हो, दूसरा काम करे, दूसरा तीसरा काम करने लगे। इससे फर्क नहीं पड़ता। नहीं, शराब का विरोध इसलिए नहीं किया है कि जल्दी मर जाओगे कि लिवर खराब हो जाएगा। शराब का विरोध इसलिए किया है कि तुम दुख का सामना करने से वंचित रह जाओगे, उसके पार तो फिर कभी जा भी नहीं पाओगे। तो मूर्छा मत खोजो, अप्रमाद जागरूकता खोजो। और उसका उपाय है दृष्टा भाव से अपने मनोभावों से गुजरो, दूर से, जैसे किसी और के भीतर ये सब चीजें हो रही हैं।
पश्चिम में मनोवैज्ञानिकों ने एक प्रयोग शुरू किया है, साइको ड्रामा उसे वे कहते हैं, मनोनाटक। उसका प्रयोग आज हम प्रवचन सुनने के बाद वही प्रयोग करेंगे। हम जानबूझ के ही नाटक करेंगे, अपने भीतर के उस विचार को, भाव दशा को उभारेंगे बारी बारी से, थोड़ी थोड़ी देर के लिए अलग अलग मूड्स अपने भीतर पैदा करेंगे। और चूंकि हम ही जानबूझ के कर रहे हैं, हम बड़े मजे से उससे दूरी बना रख सकते हैं। वो मनोभाव होगा भी और हम भी मौजूद होंगे देखने वाले, तो लिप्त नहीं होंगे उसमें, दूरी बनी रहेगी। तो ये तो नाटक हुआ, हम जानबूझ के कर रहे हैं। अगर हम इसकी थोड़ी प्रैक्टिस कर लें तो जब एक्चुअल में ऐसी घटना घटेगी जिसमें वो भावदशा हमारी पैदा होती है, तब हमको सूत्र हाथ लग गया, उसमें भी हम नाटक के दर्शक बने रह सकते हैं। और धीरे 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 हम उन सारी मनोभावनाओं के पार निकल जाते हैं।